हाँ जी, नमस्कार फ्रेंड्स, सुथार एजुकेटर के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। मेरा नाम है विक्रम सुथार और आज हम देखने वाले हैं कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस एमसीक्यूज स्पेशलाइज्ड है। आज आज का जो ये सेशन है ये स्पेशलाइज्ड है ग्राम सचिव, पटवारी और canal patwari के लिए। ये क्वेश्चन जो मैंने लिए हैं ये previous year quetions हैं, ठीक है, पर मैंने इनको रिप्रेजेंट करने का जो तरीका है वो कुछ नया लिया है, तो कृपया वीडियो को पूरा देखें। अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, इसमें सबसे पहले तो बात की गई है हुएन सांग की, ठीक है। पूछा गया है हुएन सांग जो है उसने थानेसर की यात्रा किसके शासनकाल के दौरान की थी, ये पूछा गया है। एक बात ध्यान दीजिए, इसमें क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं वो ये पहला क्वेश्चन तो ये पूछा जाता है हुएन सांग कहाँ का था, ठीक है। तो एक बात ये ध्यान दीजिए, हुएन सांग कौन था? चाइना का था। कोरोना के बाप, कोरोना के बाप, जब भी चाइना का नाम लेते हैं दिल करता है इनको गोली से उड़ा दूं, गोली से उड़ा दूं, ठीक है। तो इस हुएन सांग ने किसकी यात्रा की थी? थानेसर की यात्रा की थी, ये बात आप ध्यान रखेंगे। दूसरा क्वेश्चन ये हो गया, किसके शासनकाल के दौरान, ये अभी मैं होल्ड पे रखता हूँ, आप मुझे बताइएगा किसके शासनकाल के दौरान की थी। चलिए देखते हैं आगे। ये रहा भाई हुएन सांग, ये सांगी है भाई। सांग कौन है? ये सांगी है। कौन है? सांगी। ये देखो इसकी छोटी छोटी आंखें, वाह वाह क्या बात है। चलो नेक्स्ट और देख लेते हैं। ये रहा किंग हर्षवर्धन। तो ये हर्षवर्धन के शासनकाल के दौरान भारत आया था, थानेसर की इसने यात्रा की थी। किंग हर्षवर्धन को भारत का नेपोलियन कहा जाता है और इसे किंग ऑफ म्यूजिक भी कहा जाता है, ये बात भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। ऊ, ये कौन है? ये हमारे पुल भाई, डेड पुल भाई। ये सोच रहे हैं इन दोनों में से किसको गोली मारूं। अरे भाई इसको गोली मार दे, अगर तू इसको गोली मार देता पाँच सात क्वेश्चन हमको कम याद करने पड़ेंगे, क्या करें भाई। चलो पुल भाई धन्यवाद आपका। नेक्स्ट, हाँ जी देखिए अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। सम्राट हर्ष ने निम्नलिखित में से किस भाषा में नाटक रत्नावली की? देखिए हर्ष जो थे वो म्यूजिक के शौकीन थे, पर इसके साथ साथ वो एक बहुत अच्छे ऑथर भी थे। उन्होंने काफ़ी सारी किताबें लिखी थी जिसमें रत्नावली काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो इसकी भाषा पूछी गई है, उर्दू, पाली, हिंदी या संस्कृत, ये पूछा गया है। चलो देखते हैं भाई क्या है। ये लीजिए रत्नावली की आप देख लीजिए, श्री हर्षा, यानी कि हर्षवर्धन ने इसकी रचना की थी रत्नावली की। इसके ऊपर कई नाटक भी बन चुके हैं, नेशनल पे आ चुके हैं। अच्छा मन नहीं भरा इसको देख के, चलो और देखो, नहीं भाई और देख लो। ये रही भाई महाकवि हर्ष रत्नावली, मूल नाटक कथा व महाराज हर्ष के जीवन से परिचय संहिता।
ठीक है, दोनों को ही पता नहीं लग रहा कौन सी असली है। ये भाई तो कंफ्यूज ही हो गया। अरे वाह, कौन सा है बताओ। अरे रोना नहीं है, कोई बात नहीं, ठीक है। तो इसको लिखा गया था संस्कृत में। अब संस्कृत इस बच्चे को पढ़नी नहीं आती, इसीलिए रोने लग गया। ये देखो किस तरह से कर रहा है भाई। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। हो I hope so आपको ये समझ में आया होगा। ये लीजिए नेक्स्ट पॉइंट आपकी स्क्रीन पर। समुद्रगुप्त काल के सिक्के हरियाणा के किस स्थान पर पाए गए, बताइए भाई। सोनीपत, मिताथल, भिवानी या सुद्ध? मुझे तो नहीं पता, चलो देखते हैं। ये रहे, एक पे राजा किंग, एक पे क्वीन, दोनों सोने के सिक्के हैं भाई। ठीक है, सोने के सिक्के, हम तो खोटे सिक्के हैं, सोने के सिक्के तो हमसे मिले नहीं। चलो देखो ये कौन है भाई, हिस्ट्री ऑफ समुद्रगुप्त। ये है समुद्रगुप्त, जिसे विक्रमादित्य के नाम से जाना जाता है। चलो भाई नेक्स्ट और देख लीजिए, समुद्रगुप्त, इसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है। माफ़ कीजिएगा मैं पहले गलत बोल गया, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है, मैंने हर्षवर्धन को बोल दिया था, माफ़ कीजिएगा। चलिए ये देख लीजिए अभी ancient site of Mitathal, Mitathal Haryana का है एक, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे इन्होंने जो खुदाई कर रखी है अलग अलग, ठीक है। यहाँ पे कुछ पॉइंट्स लिखे गए हैं, अगर पढ़ना चाहो तो। सूरजभान ने इसकी खुदाई की थी, जो एक आर्कियोलॉजिस्ट है 1968 के अंदर, ठीक है। तो मिताथल के अंदर समुद्रगुप्त काल के जो है वो सिक्के मिले थे, तो आंसर है इसका मिताथल। होप सो आपको ये पिक्चर्स के साथ पढ़ना अच्छा लग रहा होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इतना बड़ा सब्सक्राइब लिखा हुआ है, हम तो नहीं सब्सक्राइब करेंगे। अरे भाई मत करो, कोई बात नहीं, पहले देख लो, फिर अच्छा लगे तो कर देना। चलो चलो देखते हैं। हाँ जी, इस मकबरे को हरियाणा का ताजमहल कहा जाता है। अरे ताजमहल, प्यार की मूरत, वाह जी वाह। मूर्त के स्पेलिंग मुझे नहीं आते, मैंने गलती कर दी, हाँ कोई बात नहीं। चलो देखते हैं हरियाणा का ताजमहल किसे कहा जाता है। इसमें देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। अरे पहले भी आंसर आ गया, शेख चिल्ली का मकबरा, ठीक है, जो कि थानेसर में है। और थानेसर की यात्रा किसने की थी? हुएन सांग ने। हुएन सांग, हुएन सांग ने थानेसर की यात्रा की थी और इसे ही हरियाणा का ताजमहल कहा जाता है। कौन सी को? शेख चिल्ली का मकबरा। अरे ये तो आ गया समझ में, बड़ा अच्छे से याद हो गया आपको। थानेसर के अंदर है और थानेसर के अंदर ही हुएन सांग ने यात्रा की थी। किसके शासनकाल के दौरान? हर्षवर्धन के शासनकाल के दौरान। अरे ये रहा शेख चिल्ली, ये देखो ये शेख चिल्ली है, हमेशा गधे के साथ रहता है, ठीक है। शेख चिल्ली जो है वो हमेशा गधे के साथ रहेगा। अच्छा, अच्छा नहीं लगा, चलो एक और देखो, नहीं ये एक और देख लो, ये रहा भाई, वाह क्या सुंदर मूर्त है। ऊपर गठड़ा उठा रखा है, उसके ऊपर आप बैठा है अभी, इसको बाहर ना लगे, क्या बात है। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
ये रहा आपकी स्क्रीन पर। हरियाणा लोक मान्यताओं के अनुसार गोगा पीर के रक्षक, गोगा पीर डैश के रक्षक है। ये यहाँ पे डैश लगा हुआ है, भूल गया मैं बनाना, ये डैश है। किसके भाई? मानव के, गाय के, पक्षी के, सर्प के। ये देखो, ये ऑप्शन भी देखो, ए बी सी डी इस तरह नहीं है, ये अलग अलग कर रखे हैं। और कई बार हम देखते हैं सीधा आंसर डी है तो डी लगा देते हैं, बी है तो बी लगा देते हैं। यहाँ पर पढ़ना जरूरी होता है भाई, ध्यान रखा करो ये सब। हाँ जी, तो फिर किसका है देखते हैं इंतज़ार, किसका है रे तेरे को इंतज़ार। चलो भाई देखो ये क्या है। अरे श्री गोगा पीर जी महाराज, जय हो जय हो। नेक्स्ट और देखो, जाहर पीर गोगा जी का जन्म स्थान कहाँ है? ददरेखा। कहाँ पर है ये? राजस्थान के अंदर है जी, राजस्थान के ददरेखा गांव में है इनका जन्म स्थान। और देखिए आगे क्या है, आगे और देखिए, ऊ इसको सांप से डर लग रहा है, ठीक है, ये सांप से डर के भाग रही है, तो इसको किसके पास जाना चाहिए? गोगा पीर जी महाराज के पास जाना चाहिए, यही आपको बचाएंगे। वैसे हरियाणा में एक कहावत है, डरता गोगा धोखे, डरता गोगा धोखे। तो ये डरता गोगा धोखा है, मतलब गोगा जी जो हैं वो सर्प से हमारी रक्षा करते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्या है। ये माना जाता है कि भीष्म की प्यास बुझाने के लिए हरियाणा के इस गांव में अर्जुन ने गंगा प्रकट किया था। बिल्कुल काफ़ी अच्छा सवाल है। बी ऑप्शन दिया हुआ है नरकात्री। हाँ जी, तो बताइए। दूसरा है रातपुरा, डी है प्राची। ये प्राची देसाई नहीं है, ये प्राची देसाई नहीं है, इसके बारे में ध्यान रखिएगा। सन्नित, सन्नित एक सरोवर है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कौन कहाँ पर है ये सन्नित सरोवर। कुरुक्षेत्र में है, करनाल में है, कहाँ है बताइए। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये रहा। अरे भाई ये काफ़ी अच्छी तस्वीर बनाई हुई है। कौन खड़ा है? अर्जुन खड़ा है और भीष्म पितामह सैया पर लेटे हुए तीरों की सैया के ऊपर। ये देखो काफ़ी अच्छी जगह लग रही है, देख के आनी पड़ेगी। हाँ अभी ये वह स्थान है जहाँ पर भीष्म पितामह के लिए प्रकट की गई थी गंगा। वाह जी वाह। आंसर देखते हैं क्या है भाई। ओ नरकात्री तीर्थ, नरकात्री तीर्थ को बाण गंगा के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने बाण मारा था धरती के अंदर, जिससे गंगा फूट पड़ी थी। और गंगा किसकी माता थी? भीष्म पितामह की माता गंगा दी थी। इसे भीष्म कुंड के नाम से ही जाना जाता है और जो कि कुरुक्षेत्र के अंदर है। ये रहा श्री भीष्म पितामह। ठीक है, ये रहा, छोटी छोटी तस्वीरें दिख रही है। अगर कुरुक्षेत्र गए हो तो पता लग गया होगा। तो इसका आंसर क्या है जी? नरकात्री। और नरकात्री की अदर नेम क्या है? बाण गंगा। बाण गंगा, भीष्म कुंड, सब ये वहीं पर है। कहाँ पर? कुरुक्षेत्र में। तो ये क्वेश्चन भी बन सकता है, याद रखिए। नरकात्री कहाँ है, बाण गंगा कहाँ है, भीष्म कुंड कहाँ है, सारे क्वेश्चन एक में ही आ गए। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर।
टूनू। हाँ जी, अब तो बात आ गई, किसके बारे में बात हो रही है? हाँ जी, इसके बारे में बताएंगे मुझे। पंचायती राज प्रणाली की एक मध्य स्तरीय इकाई है, कौन सी बताएं? ग्राम सभा है, ग्राम पंचायत है, जिला परिषद है या पंचायत समिति है? इसका आंसर आप मुझे दें। चलिए आप तब तक आंसर सोचते हैं, हम देख लेते हैं कुछ अच्छी अच्छी तस्वीरें। ओ, ये कौन है भाई गंजा गंजा सा आदमी? ये है जी बलवंत राय। कौन है ये जी? बलवंत राय। और ये बलवंत राय कौन थे? इन्हें हम बोलते हैं father of father of gram panchayat in India. Gram panchayat के ये फादर हैं, ये बात आप याद रखेंगे। तीन चार कमेटियां बनाई गई थी जिसमें पीवी के नरसिम्हा राव की कमेटी भी थी, पर लास्ट जो बलवंत राय कमेटी थी इन्हीं के ऊपर ही, बेस्ट के ऊपर ही पंचायत राज की स्थापना हुई थी भारत के अंदर। ठीक है, ये बात आप याद रखेंगे। तो पितामह कौन है? बलवंत राय। ये देखिए इनकी तस्वीर किसके ऊपर छपी हुई है पता है आपको? जो पोस्ट पोस्ट की जो डाक टिकट होती है ना, डाक टिकट, पोस्ट टिकट जो, उसके ऊपर किस इनकी तस्वीर लगी हुई है। काफ़ी अच्छी तस्वीर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। ओ चौबीस अप्रैल, चौबीस अप्रैल को नेशनल पंचायती राज डे भी मनाया जाता है। ये इधर कौन है? नरेंद्र मोदी जी। इधर कौन है? महात्मा गांधी। चलिए आगे देखते हैं इसमें क्या है। ओ ये देखिए इसमें एक और दिखाई दे रही है, क्या लिखा है? वंदना बहादुर। कौन है ये वंदना बहादुर? ये वो लेडी हैं जो सबसे पहले इलेक्ट हुई है leader of her local panchayat in India. सबसे पहली महिला जो इलेक्ट हुई थी सरपंच के रूप में कौन थी? वंदना बहादुर। ये भी अच्छी जानकारी है, काफ़ी अच्छी जानकारी है, याद रखिएगा। चलिए, अरे इसका आंसर तो मैंने बताया ही नहीं, बताइए क्या है इसका आंसर? इसका आंसर है जी ग्राम सभा, ग्राम पंचायत, जिला परिषद या पंचायत समिति। बोलिए बोलिए, 500 करोड़ के लिए आपका ये सवाल है, तो इसका आंसर है डी, पंचायत समिति। चलिए बढ़ते हैं आगे। यार आपकी स्क्रीन पर क्या पूछा है, अगर हरियाणा में एक पंचायत भंग हो जाती है चुनाव कितने दिन के भीतर होना चाहिए? बताइए बताइए। ये रहा भाई, देखिए क्या है, एकदम सही है, मार दीजिए टिक। सोच रहे हो आप, बिल्कुल सही सोच रहे हो, मार दीजिए मार दीजिए। कितने हैं भाई? छः महीने, बिल्कुल सही, यही है, एकदम सही सोच रहे हैं, एकदम सही है, मार दीजिए टिक, मार दीजिए। सही कह रहा है भाव, सही बोल रहा है। चलिए ये रहा आपकी स्क्रीन पर। निम्न में से कौन ग्राम पंचायत के राजस्व का एकमात्र स्रोत नहीं है, यानी कि revenue of gram panchayat, revenue of gram panchayat.
रेवेन्यू ऑफ ग्राम पंचायत कई बार पूछा जाता है, काफ़ी अच्छा है। आयकर यानी कि इनकम टैक्स। नेक्स्ट देखिए, भूमि कर, वाहन कर या मकान कर, इसमें से कौन सा आंसर होगा आप सोचिए, तब तक मैं आपको कुछ दिखाता हूँ। ऊ ये कौन है? अच्छा फिर से चुनाव आ गए, नेताजी बच्चों को, चलो भाई छोड़ो इसको। नेक्स्ट और देख लीजिए। ओ पुल भाई कुछ पढ़ रहे हैं, इनको समझ में नहीं आ रहा इसका आंसर क्या है। बताइए पुल भाई क्या पढ़ रहे हैं आप, कहीं लव लेटर तो नहीं पढ़ रहे? अरे पुल भाई बता दीजिए प्लीज़, इसका आंसर बता दीजिए। देखिए ध्यान दीजिए, मैं बताता हूँ आपको। तो जो पंचायत होती है उनके मतलब कुछ दुकानें बनाई होती है, ठीक है, और कुछ भूमि भी होती है जिसे हम शामलाट बोलते हैं, तो भूमि कर भी उनसे आ जाता है, मकान कर भी आ जाता है, और कुछ वाहन भी होते हैं उससे भी आ जाता है, पर इनकम टैक्स उनके पास नहीं आता, वो सेंटर सरकार के पास जाता है। तो इसका आंसर क्या है? इनकम टैक्स, ए इसका आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और आज के लास्ट की ओर। यह रहा, खालसा पंथ की स्थापना किस महीने में हुई थी? तो चैत्र के महीने में हुई थी। ये सभी याद रख सकते हैं आप बड़ी आसानी से। और स्थापना की थी किसने? दसवें गुरु गोविंद सिंह जी ने। इन्होंने अपने चारों पुत्रों और माता सबका बलिदान दे दिया था कौम की रक्षा के लिए, ठीक है। सवा लाख से एक लड़ाऊ तभी गुरु गोविंद नाम कहाऊ, ये उनकी ही लाइन थी। उन्होंने मतलब आपने केसरी मूवी भी देखी होगी, बहुत अच्छी मूवी है, नहीं देखी तो जाके देखिए। नेक्स्ट देख लीजिए, ये रहे कुछ मास के नाम हिंदू और जॉर्जियन के नाम से चैत्र, जिसे मार्च और अप्रैल के महीनों को पंद्रह मार्च से पंद्रह अप्रैल तक ये होता है, ठीक है। फिर वैशाख, जेठ, आषाढ़, सावन, भाद्र, अश्विन, कार्तिक, ये सारे हिंदू जो है मुझे भी याद नहीं, किसी को याद नहीं होंगे। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, थैंक यू.